Yono SBI net banking का यूजर नेम और पासवर्ड कैसे फॉरगेट करें, आज की इस वीडियो में हम आपको पूरा कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाले हैं। अगर आप भी अपना yono sbi और नेट बैंकिंग का यूजर नेम और पासवर्ड भूल गए हैं तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। ऐसा एसबीआई के हर यूजर के साथ होता है, या तो वो अपना पासवर्ड भूल जाता है या यूजर नेम। हम दोनों ही आज फॉरगेट करके आपको बताएंगे। चलते हैं साथियों, शुरू करते हैं।
सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में या लैपटॉप में गूगल को ओपन करेंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे एसबीआई ऑनलाइन। इतना लिखने के बाद में सर्च करेंगे तो आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको फर्स्ट में एक साइट देखने को मिलेगी W W online S B I dot com. ये एस बी आई बैंक का ऑफिशियल वेबसाइट है। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट में भी मिल जाएगा। सबसे पहले हम यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और इसको डेस्कटॉप साइड में ऐसे चेंज कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर आपको पर्सनल बैंकिंग का ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक करेंगे। आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको अपना यूजर नेम और पासवर्ड डालना है, लेकिन हम ये दोनों ही भूल चुके हैं, यूजर नेम और पासवर्ड हम दोनों को फॉरगेट करेंगे। तो यहाँ पर फॉरगेट login password वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर इस बॉक्स पे क्लिक करेंगे। अब आप यहाँ से क्या फॉरगेट करना चाहते हैं उसको यहाँ से चूज करेंगे। अगर आप अपना आईडी पासवर्ड ही फॉरगेट करना चाहते हैं तो फर्स्ट वाले ऑप्शन को चूज रखें, लेकिन हम दोनों को ही फॉरगेट करना चाहते हैं तो सेकंड वाले ऑप्शन को चूज करेंगे, क्योंकि पहले यूजर नेम फॉरगेट किया जाता है, उसके बाद में पासवर्ड।
फिर यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। आपके सामने कुछ डिटेल इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको अपनी बैंक का सीआईएफ नंबर लगाना है जो आपकी बैंक की पासबुक में लिखा होता है। उसके बाद में अपनी कंट्री चूज करेंगे और फिर यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और फिर यहाँ से इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में डालेंगे। जैसा लिख रहा है सेम टू सेम कैप्चा इसमें फिल करेंगे। फिर यहाँ से सबमिट करेंगे। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी यहाँ डालेंगे और फिर यहाँ से कंफर्म करेंगे। आपके सामने अपना यूज़र नेम आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो यूज़र नेम आप भूल चुके हैं वो आपके सामने इस प्रकार से शो होगा। अब हम पासवर्ड फॉरगेट करेंगे। यहाँ पर आपको यूज़र नेम को कॉपी कर लेना है या कहीं पर लिख लेना है, क्योंकि यूज़र नेम की आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो हम वापस उसी पेज पर चलते हैं और फिर से हम वही प्रोसेस फॉलो करेंगे। यहाँ पर आपको फॉरगेट login password पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको चूज करना है कि आप किसको फॉरगेट करना चाहते हैं। हम यूज़र नेम पता कर चुके हैं, अब पासवर्ड पता करेंगे तो फर्स्ट वाले ऑप्शन को ही चूज रखेंगे। उसके बाद में यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। आपके सामने अगला पेज इस प्रकार से ओपन होगा। यहाँ पर आपको अपनी कुछ डिटेल इसमें फिल करनी है। सबसे पहले यहाँ पर अपना यूजर नेम डालेंगे जो आपने अभी फॉरगेट किया है। उसके बाद में अपने अकाउंट नंबर डालेंगे। यहाँ से अपनी कंट्री को चूज करेंगे और यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है। डेट ऑफ बर्थ आपको इस तरीके से डालनी है और फिर यहाँ पर इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में डालेंगे। जैसा लिख रहा है सेम टू सेम वैसा ही इसमें लिखना है। फिर यहाँ से सबमिट करेंगे। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी
जाएगा, ओटीपी यहाँ डालेंगे और फिर यहाँ से कंफर्म करेंगे।
यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। आपके पास में अपना एटीएम कार्ड है तो आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन चूज करना है। अगर आपके पास में एटीएम कार्ड नहीं है और आपके पास में अपनी नेट बैंकिंग का प्रोफाइल पासवर्ड है तो आपको सेकंड ऑप्शन चूज करना है। अगर आपके पास में दोनों नहीं है तो उस कंडीशन में आपको थर्ड वाला ऑप्शन चूज करना है। इस कंडीशन में आपको ब्रांच जाना होगा।
लेकिन हमारे पास में अपना एटीएम कार्ड है, हम खुद ही अपना पासवर्ड रीसेट करेंगे, इसलिए फर्स्ट वाले ऑप्शन को चूज करेंगे, यहाँ से सबमिट करेंगे। आपके सामने अपने एटीएम कार्ड की डिटेल्स ओपन हो जाएगी। यहाँ से अपने एटीएम कार्ड को सेलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ पर कंफर्म करेंगे। आपके सामने अपने एटीएम कार्ड की डिटेल्स ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको अपने एटीएम कार्ड की एक्सपायरी डेट डालनी है। उसके बाद में कार्ड होल्डर का नाम डालेंगे। एटीएम कार्ड पर जो नाम लिखा है वही नाम यहाँ पर डालेंगे। फिर यहाँ पर अपने एटीएम की पिन डालेंगे, सिक्योरिटी कोड। उसके बाद में यहाँ पर जैसा कैप्चा लिखा है सेम टू सेम कैप्चा इस बॉक्स में फिल करेंगे। फिर यहाँ से प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। आपके एटीएम कार्ड की डिटेल को वेरीफाई किया जाएगा। अगर डिटेल सही हुई तो आपको दूसरे पेज पर रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा, जहाँ से आप अपना न्यू पासवर्ड सेट कर सकते हैं। यहाँ से आप अपना पासवर्ड सेट करेंगे। आप अपने हिसाब से एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बना सकते हैं, लेकिन पासवर्ड आपको इस तरीके से बनाना है। यहाँ पर अपना न्यू पासवर्ड डालेंगे, फिर कंफर्म के लिए सेकंड वाले बॉक्स में भी वही पासवर्ड डालेंगे, फिर यहाँ से सबमिट करेंगे। हमारा पासवर्ड रीसेट हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं your login password has been reset successfully. अब आप फिर से इस यूजर नेम और पासवर्ड से अपनी नेट बैंकिंग की सभी सर्विसेज को एक्सेस कर सकते हैं और अपना yono SBI अकाउंट को फिर से शुरू कर सकते हैं। yono SBI और नेट बैंकिंग दोनों सेम हैं और इनके यूजर नेम और पासवर्ड भी सेम ही होते हैं।
आप इसी यूजर नेम और पासवर्ड से yono SBI को भी लॉगिन कर सकते हैं और नेट बैंकिंग को भी एक्सेस कर सकते हैं।
पहले हम इसको नेट बैंकिंग में लॉगिन करेंगे तो आपको वापस उसी पेज पर आना होगा। यहाँ पर आपको अपना यूजर नेम और पासवर्ड डालना है। फिर यहाँ पर नीचे आपको एक कैप्चा कोड दिखेगा, जैसा लिख रहा है सेम टू सेम इस बॉक्स में डालना है। फिर यहाँ पर लॉगिन पे क्लिक करेंगे। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी यहाँ डालेंगे, फिर यहाँ से सबमिट करेंगे। आपके सामने नेट बैंकिंग का होम पेज इस प्रकार से ओपन होगा। यहाँ से आप बहुत सारी सर्विसेज को एक्सेस कर सकते हैं। अगर आप नेट बैंकिंग से मिलने वाली सभी सर्विसेज के बारे में जानना चाहते हैं तो इसका पर्सनली हमने एक अलग से वीडियो बना रखा है, आप उसको जाकर देख सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट में उसका लिंक मिल जाएगा। अब यहाँ से आप व्यू ऑल बैलेंस पे क्लिक करके अपने अकाउंट का बैलेंस देख सकते हैं,
अपने अकाउंट का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं, अपने अकाउंट में मोबाइल नंबर जोड़ सकते हैं, पैन कार्ड लिंक कर सकते हैं और भी काफ़ी सारे काम हैं जो आप खुद कर सकते हैं।
अब हम yono SBI application में इसको लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर योनो को ओपन करेंगे। यहाँ पर आपको सिम सेलेक्ट करनी है कि आपका कौन सा वाला सिम बैंक के साथ लिंक है, वो सिम इसी फ़ोन में होनी चाहिए। आपको उसी सिम को यहाँ से सेलेक्ट करनी है। हमारी फर्स्ट वाली सिम है, हम फर्स्ट को सिलेक्ट करेंगे, फिर यहाँ से नेक्स्ट करेंगे।
कुछ सेकंड यहाँ पर वेट करेंगे, आपके सिस्टम को चेक किया जाएगा। फिर यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर डालेंगे और फिर यहाँ पर इस कैलेंडर से अपनी डेट ऑफ बर्थ चूज करेंगे। फिर यहाँ पर प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको अपना यूजर नेम और पासवर्ड डालना है जो आपने अभी फॉरगेट किया है।
हम अपना यूज़र नेम डालेंगे, फिर यहाँ पर पासवर्ड इंटर करेंगे, फिर यहाँ से सबमिट करेंगे। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी यहाँ डालेंगे, फिर यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पर आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। अगर आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी नहीं आए तो आपको ब्रांच जाना है या फिर यहाँ पर आपको एक नंबर मिलेगा, उस पर कॉल करना है, मैं आपको आगे बताऊंगा। फिर यहाँ से एम पिन सेट करेंगे छः डिजिट के। आपको अपने हिसाब से यहाँ पर एम पिन सेट करना है, जिससे कि आपको बार बार यूजर नेम और पासवर्ड लगाने की ज़रूरत नहीं पड़े, आप डायरेक्ट एम पिन लगा कर इस पर लॉगिन हो सके। एम पिन सेट होने के बाद में इसका होम पेज इस प्रकार से ओपन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं व्यू बैलेंस पर क्लिक करके आप अपना बैलेंस देख सकते हैं और भी यहाँ पर बहुत सारी सर्विसेज का बेनिफिट आप ले सकते हैं। यूजर नेम और पासवर्ड डालने के बाद में भी अगर आप यहाँ से लॉगिन नहीं होते तो यहाँ पर आपको हैविंग प्रॉब्लम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट नंबर मिलेंगे, आप इन पे कॉल करके अपनी समस्या बता सकते हैं। अगर फिर भी आप इस पे लॉगिन नहीं होते तो आपकी अपनी होम ब्रांच में आपको जाना है। अभी yono sbi पर टेक्निकल प्रॉब्लम चल भी रहा है, किसी किसी का लॉगिन हो रहा है और किसी का नहीं, लेकिन आप यूजर नेम और पासवर्ड भूल जाते हैं तो सिर्फ यही तरीका है, आप इसी तरीके से अपना यूजर नेम और पासवर्ड फॉरगेट कर सकते हैं। I hope आज का वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और आपके दिमाग में फिर भी कोई कंफ्यूजन है तो हमें कमेंट करके जरूर पूछें। और आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बगल में लगी बेल आइकन को जरूर दबाएं। इस यूट्यूब चैनल पर आपको बहुत ही कम समय में अधिक जानकारी मिलती है और की अपेक्षा। धन्यवाद।